हेलो गाइज़, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं त्यागी जी टेक्निकल। तो गाइज़, पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि आप जो है गोडैडी से डोमेन कैसे खरीद सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप साइट ग्राउंड से hosting कैसे परचेज़ कर सकते हैं। मैं साइट ग्राउंड नाम की एक कंपनी है उसका जो है hosting परचेज़ करने वाला हूं, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी hosting प्रोवाइड कराती है और इसका जो अप टाइम है, सर्वर रिस्पॉन्स है, वो काफ़ी अच्छा है और कंपनियों के मुकाबले। तो हम साइट ग्राउंड की जो है hosting परचेस करने वाले हैं अपने डोमेन के लिए, अपने Blog बनाने के लिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं कि हम कैसे जो है hosting परचेस कर सकते हैं। तो गाइस, साइट ग्राउंड की हमने Website ओपन कर ली है। हम यहाँ से hosting परचेज़ करने वाले हैं। हमने साइट ग्राउंड को इसलिए चूज़ किया क्योंकि इसका अप टाइम और बाकी चीज़ें इसकी जो है काफ़ी अच्छी हैं और दूसरी hosting कंपनीज़ के मुकाबले, ठीक है। और अभी हम जो hosting ख़रीदने वाले हैं वो 70% डिस्काउंट के साथ ख़रीदने वाले हैं। तो आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उसको क्लिक करके 70% डिस्काउंट के साथ जो है hosting परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसमें तीन प्लान दिए हुए हैं, startup, grow big and go geek, ठीक है। स्टार्टअप प्लान है, इसमें एक Website आप जो है होस्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इसका जो मंथली विजिटर्स है दस हज़ार के आसपास है। बाकी इसके साथ फ्री एसएसएल मिलता है, एसएसएल सर्टिफिकेट आपको फ्री में मिलेगा, डेली बैकअप कर सकते हैं, फ्री सीडीएन मिलेगा, आ, ओके। और ईमेल वगैरह, वर्डप्रेस, ये सारी चीज़ें जो हैं इसके साथ बेनिफिट मिलता है। ग्रो बिग जो प्लान है इसके साथ में ये सारी चीज़ें, इसमें आप एक Website कर सकते थे ग्रो स्टार्टअप प्लान में, ग्रो बिग में आप अनलिमिटेड Website को होस्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें जो वेब स्पेस है वो बीस जी बी मिलेगा, इसमें दस जी बी मिल रहा था, ठीक है। और इसमें मंथली विजिटर हम पच्चीस हज़ार तक हम हम जो है इसमें ला सकते हैं अपनी Website के अंदर। हम ये जो सर्वर है, ये जो hosting है वो झेल सकता है इतना। और इसमें भी फ्री एसएसएल बैकअप वगैरह ये सारी चीज़ें मिलती हैं। और सबसे अच्छी बात ये है कि आप ये hosting परचेज़ करते हैं तो इसमें thirty days money back guarantee मिलती है, यानी कि आपको तीस दिन के अंदर आपको सर्विस इसकी hosting की पसंद नहीं आती है, आपको ये hosting पसंद नहीं आती तो आप जो है रिफ़ंड क्लेम कर सकते हैं, आपको पूरा पैसा जो है वापस कर दिया जाएगा। ऐसी गोगीक प्लान है, ठीक है। इसमें ये वेब स्पेस बढ़ गया है और ये मंथली विजिटर्स जो है एक लाख हैं, ठीक है। तो ऐसा बात नहीं है कि इसमें पच्चीस हज़ार हैं तो इसमें पच्चीस हज़ार का ही मंथली विजिटर के बाद बंद हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये पचास हज़ार तक मंथली विजिटर झेल सकती है, तो ये मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है, तो इसलिए ये काफ़ी पॉपुलर प्लान है ग्रो बिग, क्योंकि इसमें हम अनलिमिटेड Website डाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम एक ही Website जो है होस्ट करने वाले हैं, हम एक दो और Blog बना सकते हैं या Website होस्ट कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा प्लान है। तो ज़्यादातर लोग जो है ग्रो बिग प्लान को ही प्रेफरेंस देते हैं। अगर आप सिर्फ एक ही Website बनाने वाले हैं तो आप स्टार्टअप प्लान में जा सकते हैं, वरना आप ग्रो बिग प्लान ले सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको परचेज़ करने वाला हूँ अपनी Blog के लिए, तो मैं यहाँ पे गेट प्लान पे जो है क्लिक करने वाला हूँ।
Register a new domain and I already have a domain. तो हमने अभी जो है पिछले वीडियो में एक डोमेन ख़रीदा था, तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे I already have a domain. तो मैं यहाँ पे अपना वो डोमेन डाल दूँगा जो मैंने परचेज़ किया था। तो गाइज़ मैंने ये डोमेन जो है पिछली वीडियो में परचेज़ किया था, तो मैं इसको होस्ट करने वाला हूँ। तो मैंने ये ही डोमेन इसमें डाल दिया। यहाँ पे अपना डोमेन नेम लिखना पड़ेगा जिससे हम जो है अपना hosting परचेज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर दूँगा। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद ये कहेगा अकाउंट इन्फॉर्मेशन, यानी आपने इन्फॉर्मेशन डाली है। अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट है तो already have an account login, आप लॉगिन कर सकते हैं। तो मेरा अभी कोई अकाउंट नहीं है, मैं न्यू सब बना रहा हूँ, तो इसमें मैं अपनी सारी डिटेल्स डाल दूँगा। यहाँ पे ईमेल डालूँगा, अपना जो पासवर्ड रखना चाहता हूँ siteground hosting के अकाउंट के लिए वो मैं यहाँ पे रख लूँगा, और ये बाकी सारी डिटेल डालनी है, कार्ड नंबर वगैरह डालना है, ठीक है। और देखिए इसमें जो है डिस्काउंट लग गया है सेवेंटी परसेंट का, और ये हमें जो है सिर्फ सेवेंटी वन डॉलर में पड़ेगा, ठीक है। तो सिर्फ ये सेवेंटी वन डॉलर में पड़ रहा है क्योंकि इसमें डिस्काउंट लगा हुआ है। तो मैं यहाँ पे डिटेल्स अपनी डाल देता हूँ। तो गाइज़ मैंने ऊपर सारे डिटेल जो है फिल कर दी हैं, अब मुझे सिर्फ पेमेंट करना है। तो मैं अपनी कार्ड डिटेल्स डाल के यहाँ पे ये hosting जो है परचेज़ कर लूँगा, ठीक है। तो गाइज़ ऊपर मैंने कार्ड डिटेल्स भी अपनी डाल दी हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ और बताना चाहता हूँ। ये पूछेगा प्लान, तो मैंने ग्रो बिग प्लान लिया है यहाँ पर, और डाटा सेंटर पूछेगा यहाँ पर। तो डाटा सेंटर ये होता है कि जितना नज़दीक आपके डेटा सेंटर के आपके, आप ये देखिए कि आपके विजिटर कहाँ के हैं, यानी कि आप यूएस के जो आपकी Website पर विजिटर आने वाले हैं या इंडिया में आने वाले हैं, जहाँ भी आने वाले हैं, उसके नज़दीक का आप डेटा सेंटर रखिए। तो मेरे इस Website पे इंडिया के ही ऑब्वियसली आने वाले हैं, तो इंडिया के सबसे नज़दीक हम एशिया का सर्वर रखेंगे, सिंगापुर का। अगर आपका जो ट्रैफिक है वो यूएसए का है तो आप यूएसए का सर्वर ले सकते हैं, तो वहाँ से जो है आप नज़दीक का डेटा सेंटर रहेगा। तो जहाँ का भी आपका जो ट्रैफिक है, जहाँ के आप आपके विजिटर्स हैं, उसके नज़दीक का जो है डेटा सेंटर यूज़ कर लीजिए। तो मैं सिंगापुर ले लेता हूँ। पीरियड इसमें आप चूज़ कर सकते हैं बारह मंथ, चौबीस मंथ, यानी एक, दो या तीन साल के लिए। तो अगर आप अभी तीन साल के लिए ले लेंगे तो आपको सेवेंटी परसेंट डिस्काउंट में तीन साल के लिए मिल जाएगा। तो आप अपने हिसाब से जो है इसमें चूज़ कर सकते हैं। मैं तो अभी फ़िलहाल इसको बारह मंथ के लिए ही ले रहा हूँ, ठीक है। और ये पूछेगा एस जी साइट स्कैनर, तो ये सब मुझे नहीं चाहिए, सिर्फ यही चाहिए, ठीक है। ग्रो बिग प्लान हो गया और डेटा सेंटर यहाँ हो गया, और ये बारह मंथ के लिए मैं ले रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे I confirm that I have read, ये सारे वो हैं, और इसको हम पे नाउ पे हम क्लिक कर देंगे। तो गाइज़ मैंने जो है पेमेंट कर दिया है और यहाँ पे लिखा है योर अकाउंट है वॉज सक्सेसफुली क्रिएटेड और सारी चीज़ें चली गई हैं। तो प्रोसीड टू कस्टमर एरिया पे मैं चला जाता हूँ, यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। फिर ये लॉगिन करने के लिए बोलेगा, तो मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। देखिए लॉगिन करने के बाद ये मैं अपने अकाउंट के डैशबोर्ड में आ जाऊँगा।
ठीक है, यहाँ पर हम अपने सर्विसेज पे क्लिक करूँगा तो देखिए एक hosting प्लान मुझे मिल गया है। ठीक है, तो हमने एक सक्सेसफुली hosting ख़रीद ली है। तो गाइज़ देखिए साइट ग्राउंड की तरफ से मुझे सेल्स रिसिप्ट भी आ गई है, यानी कि मुझे जो मैंने अभी परचेज़ किया है और ये hosting के बारे में डिटेल्स आ गई हैं सारी। ठीक है, कि लॉगिन डिटेल्स वगैरह ये वो। तो अब मैं जो है इस पर अपना डोमेन कनेक्ट करके अपना Blog जो है बना सकता हूँ। तो गाइज़ नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप जो है अपने डोमेन से अपनी hosting को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे आ, जो आने वाले वीडियोज़ हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलेंगी सबसे पहले, और बेल आइकन को भी आप इनेबल कर दीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.